ये कहानी एक मासूम लड़के की होती है जो कि पंद्रह साल का होता है। कैसे एक खूबसूरत लड़की उसे अपना हवस का शिकार बनाती है और उसके साथ कई बार सेक्स करती है और उसे अपने प्यार के जाल में फंसा लेती है। तो बिना किसी देरी के कहानी की शुरुआत करते हैं। जिन भाइयों ने चैनल को इतना सपोर्ट किया, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब किया, उनका बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोगों को छोटा सा हज़ार रुपए का giveaway देना चाहता हूँ। वो वीडियो के अंत में बताऊँगा कैसे मिलेगा। कहानी की शुरुआत में हमें दो दोस्त दिखाई देते हैं, जिनका नाम फिली और सरमन होता है। ये दोनों पंद्रह साल के होते हैं। ये दोनों छुप कर लड़कियों को कपड़े बदलते हुए देखते हैं। ऐसा करते हुए उन्हें उनकी टीचर पकड़ लेती है और टीचर उन्हें सलाह देती है कि अपनी उम्र के लड़कियों को दोस्त बनाओ, ये तुम्हारी उम्र में आम बात है। वह फिल को समझाती है कि मन में ऐसी भावना उठना बिल्कुल नेचुरल है, इसमें घबराने वाली कोई भी बात नहीं है। अगले दिन फिल के पिता को एक बिज़नेस मीटिंग के लिए बाहर जाना होता है। वह अपने ड्राइवर लेस्टर के साथ जाता है। दरअसल फिल के पिता काफ़ी ज़्यादा अमीर होते हैं, उनके पास काफ़ी ज़्यादा प्रॉपर्टी होती है। फिल अपने पिता को एयरपोर्ट छोड़कर घर पर आता है और गार्डन में मैगजीन पढ़ रहा होता है। तभी उसके पास उस घर की एक जवान खूबसूरत मेड आती है जो कि उसके घर पर काम करती है। वह फिल के सामने बैठी होती है तो फिल उसकी टांगों को घूरता रहता है और वो नौकरानी उसे सेड्यूस करती है और फिल वहाँ से चुपचाप उठकर चला जाता है। फिल खिड़की से देखता है कि मेड अपने ड्राइवर के साथ कुछ बात कर रही होती है। ड्राइवर का नाम लेस्टर होता है और उसके कार में बैठकर चली जाती है। नौकरानी के जाने के बाद फिल उसके कमरे में जाता है और बेड पे पड़े कपड़ों को उठाता है, ब्रास, पैंटीज, कपड़ों को छूकर महसूस करता है। फिर अगली रात फिल अपने दोस्त को लेके आता है। वो दोनों मिलकर नौकरानी को कपड़े बदलते हुए देखते हैं। उनकी नौकरानी मेलो को ये सब पता चल जाता है। वो लाइट को बंद कर देती है और वो उन्हें कपड़े बदलते हुए नहीं देख पाते। फिर अगली सुबह फिल पुल के पास घूम रहा होता है। तभी वो देखते हैं कि पुल के पास मेलो जो होती है लेटी होती है, वो बिना बरा के लेटी होती है। तो किसी ने फव्वारे को स्टार्ट कर देता है, जिसकी वजह से उसके ऊपर पानी गिरता है। वह अचानक शौक होकर खड़ी हो जाती है। खड़ी होते ही फिर उसके बुक्स को देख लेता है और जब पहली बार उनके बुक्स को देखता है तो वो चक्कर खाने लग जाता है और पानी में गिर जाता है। मेलो फिल को बुलाती है और कहती है कि तुम्हें मुझे कपड़े बदलते हुए देखना है तो तुम मुझे कह सकते हो, मैं तुम्हें दिखा सकती हूँ अपना बदन। मेलो उसे दरवाज़ा बंद करके एक साइड में बैठने को कहती है। मेलो अपने बदन के सारे कपड़े स्लोली स्लोली उतार देती है। फिल की आँखें फटी की फटी रह जाती है। मेलो फिल को अपने पास बुलाती है, लेकिन फिल टेलर देखकर ही इतना ज़्यादा घबरा जाता है कि वह सीधा दरवाज़ा खोलता है और वहाँ से भाग जाता है। फिल को ये सोचना चाहिए था कि लोहा गर्म है, हथौड़ा मार देना चाहिए, लेकिन वो हथौड़ा नहीं मारता है और वहाँ से भाग जाता है। फिल अपने दोस्त को सारी बातें बताता है। वो कहता है कि उसकी नौकरानी उसके साथ सोने के लिए बेताब हो रही है। उसी रात को उसकी नौकरानी जब नहा रही होती है तो वह फिल को अंदर नहाने के लिए बुलाती है। मेलो जैसे ही फिल के पप्पू को छूती है तो फिल वहाँ से उठकर भाग जाता है। फिल जब अपने दोस्त को यह बात बताता है तो उसका दोस्त उसे कहता है कि लगता है तुम्हारी जो नौकरानी है वह एक वेश्या है, तभी तो वो तुम्हारे साथ सेक्स करने के लिए इतनी उतावली हो रखी है। लेकिन फिल उसकी बातों पर विश्वास नहीं करता, वो उससे प्यार करने लगा होता है। एक दिन मेलो और फिल जब मूवी देख रहे होते हैं तब मेलो फिल का हाथ उठाकर अपने बूब्स पर रख देती है। यह एक इशारा था फिल के लिए टपाटप करने के लिए। फिल मेलो को होटल ले जाता है जहाँ पर फिल उसे प्रपोज कर देता है। वो कहता है मैं तुमसे प्यार करता हूँ। मेलो फिल को कहती है कि ये नहीं हो सकता, मैं उम्र में तुमसे बड़ी हूँ, और वो वहाँ से चला जाता है। अगले दिन उसका दोस्त उसे समझाता है कि तुमने सेक्स करने से पहले शादी के लिए प्रपोज क्यों किया? फिल मेलो के बिना ज़्यादा दिन नहीं रह सकता। वह अगले ही दिन मेलो के पास जाता है और उसे डेट के लिए पूछता है। खाना खाकर घर आने के बाद फिल और मेलो दोनों टपाटप करते हैं। करने के बाद जैसे ही फिल फ्री होता है, वो देखता है कि मेलो की साँसें रुक गई है। उसे लगता है कि मेलो मर चुकी है और वो चिल्लाते हुए रूम से बाहर निकलता है। वह अपने ड्राइवर लेस्टर को बुलाता है। लेस्टर कहता है कि तुमने मेलो को मार दिया है। फिल कहता है, मैंने नहीं मारा इसे। लेस्टर पुलिस को कॉल करने लग जाता है। तभी फिल कहता है कि रुक जाओ, तुम पुलिस को कॉल मत करो, जो बोलोगे मैं करूंगा। फिल जैसे ही बाहर निकलता है, मेलो आंखें खोल लेती है। वो मरने का नाटक कर रही थी बस। ये सारा प्लान फिल को फंसाने के लिए होता है। लेस्टर कहता है कि हमें इसकी बॉडी को ठिकाने लगाना होगा। वह मेलो की बॉडी को फ्रीज में डाल देते हैं और उसके बाद एक बड़ा सा गड्ढा खोदते हैं और उस गड्ढे के अंदर मेलो को बूट देते हैं। जब फिल गड्ढा खोद रहा होता है तब मेलो फ्रीज से निकलकर बाहर चली जाती है, लेकिन फिल को यही लगता है कि उसने मेलो को मार दिया है क्योंकि उसे किसी ने बताया था कि फिल के हार्ट का ऑपरेशन हो रखा है। इस वजह से फिल अपने आप को इन सब का दोषी मानता है। मेलो को पूरी तरह से दफनाने के बाद अगली सुबह हम देखते हैं कि फिल के पास एक लेटर आता है और उस लेटर के अंदर लिखा होता है कि मैंने मेलो की बॉडी को निकाल लिया है, अगर तुम मुझे दस हजार डॉलर नहीं दोगे तो मैं इस बॉडी को पुलिस के हवाले कर दूंगा और तुम दोनों जेल चले जाओगे। लेस्टर फिल को कहता है कि हमें उसे पैसे देने ही होंगे किसी भी हाल में, वरना हम दोनों को जेल में जाना पड़ेगा। फिल इन बातों से इतना ज्यादा घबरा जाता है कि वह अपने पिता की तिजोरी से दस हजार डॉलर निकालता है और उस बताए हुए एड्रेस के पास रख देता है। यह प्लान भी सारा ड्राइवर का होता है लेस्टर का। फिर अगली रात को मेलो फिल के पास आती है। उसे देखकर फिल काफी ज्यादा घबरा जाता है और वहां से भागने लग जाता है। वो सोचता है कि भूत आ गया, लेकिन मेलो उसे रोकने को कहती है। वो कहती है कि मैं तुम्हें अब और धोखा नहीं दे सकती। वो कहती है कि लेस्टर ने मुझे ये ज़बरदस्ती काम करवाया, वह एक इमिग्रेंट है, अगर ये सच्चाई पुलिस को बता देता है लेस्टर तो मुझे वापस अपने देश भेज दिया जाएगा और मैं जाना नहीं चाहती हूँ और इसी वजह से मुझे ये सब करना पड़ा। फिली और मेलो लेस्टर से दस हज़ार वापस निकलवाने के लिए एक प्लान बनाते हैं। अपने कोच को नकली पुलिस वाला बनाकर वह लेस्टर के पास भेजेंगे और उससे सारे पैसे निकलवाएंगे। वह पुलिस वाला कोच के पास जाता है और उसे धमकाता है कि तुम्हारे घर पर मेलो के कपड़े मिले हैं, अगर दो घंटे के अंदर मेलो मेरे सामने नहीं आई तो मैं तुम्हें पकड़कर जेल भेज दूंगा। लेस्टर पुलिस वाले को समझाता है कि मेलो अभी जिंदा है, वो एक होटल के अंदर है। लेस्टर होटल जाता है, सारे पैसे निकालता है और सीधे एयरपोर्ट की तरफ भागता है। वह इस देश को छोड़ना चाहता है। यही तो फिल और उसके दोस्तों का प्लान होता है। फिल उन्हें फॉलो करते हुए एयरपोर्ट पर पहुंचते हैं। लेस्टर को एयरपोर्ट पर फिल के पिता मिलते हैं। वो भूल जाता है कि फिल के पिता आज ही आने वाले होते हैं। तभी वहाँ पर फिल आ जाता है और फिल लेस्टर से पैसों से भरा बैग छीन लेता है, लेकिन लेस्टर मालिक के सामने कुछ नहीं बोलता, ना ही फिल उसके बारे में कुछ बताता है। वो दोनों जब घर पे आते हैं तो फिल मेलो के रूम में चला जाता है और उसके साथ दोनों गपागप करते हैं। फिल अपना सारा जोर लगा देता है क्योंकि वो समझ चुका है अब ज्यादा समय नहीं है, मेलो कभी भी उन्हें छोड़कर जा सकती है। रात भर अच्छे से हारमोनियम बजाने के बाद अगली सुबह को मेलो फिल को एक गुड बाय किस देके और हाथ हिलाते हुए वहाँ से चली जाती है। फिल हाई स्कूल में एडमिशन ले लेता है। वह स्कूल के अंदर जब एंटर करता है तो देखता है कि वही टीचर उसके सामने आती है जिसने उसे कहा था कि अपनी उम्र की लड़कियों को पटाओ। इस सब के लिए फिल अपनी टीचर को थैंक्स बोलता है। वह कहता है कि आपने बहुत अच्छी एडवाइस दी है मुझे। और साथ ही फिल उसे कहता है कि आज क्या तुम मेरे साथ डिनर करोगी? और वो टीचर हाँ कर देती है। और फिल हंसता हुआ पीछे मुड़ता है और फ़िल्म यहीं खत्म हो जाती है। इस giveaway को पाने के लिए आपको बस ये करना होगा, इस वीडियो को लाइक करें और एक कमेंट ज़रूर करें और चैनल पर अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और हम तीन लकी विनर को चुनेंगे और इन्हें हम डायरेक्ट मैसेज करेंगे ईमेल के थ्रू और उनको गूगल पे या फ़ोन पे सीधे अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देंगे। And finally thank you, God bless you all.